हेलो, नमस्कार, जय हिंद। केंद्रीय सुरक्षा बल में बीएसएफ, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी इत्यादि विभागों में बड़ी भर्ती आ चुकी है, बड़ी वैकेंसी आ चुकी है। इसके बारे में ऑफिशियल प्रकार की नोटिस क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी, बड़ी भर्ती कितने की बड़ी भर्ती इत्यादि, आ, <clears throat> इसका सिलेबस क्या होगा, एज लिमिट क्या होगा इत्यादि के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। चलते हैं, देखते हैं इस वीडियो में। देखिए, इसमें बीएसएफ के लिए एक सौ छियासी पोस्ट है, बीएसएफ के लिए एक सौ छियासी पोस्ट है, सीआरपीएफ के लिए एक सौ बीस पोस्ट है, सीआईएसएफ के लिए हंड्रेड पोस्ट और आईटीबीपी में अंठावन पोस्ट तथा एसएसबी में बयालीस पोस्ट, यानी कि कुल मिलाकर पाँच सौ छह पोस्ट के लिए भर्ती है, वैकेंसी है पाँच सौ छह पोस्ट के लिए। एज लिमिट की बात करें तो बीस से पच्चीस वर्ष एज लिमिट होगी, जो एक आठ दो हज़ार चौबीस को आपकी एज काउंट की जाएगी। एक आठ दो हज़ार चौबीस को एज काउंट की जाएगी, तो एक आठ दो हज़ार चौबीस को बीस से पच्चीस ईयर्स आपकी एज हो, होनी चाहिए। <clears throat> अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो बैचलर डिग्री की रिक्वायरमेंट होगी। आपके पास किसी भी स्ट्रीम से बैचलर डिग्री होनी चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से और किसी भी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से बैचलर डिग्री होनी चाहिए। बाकी फिजिकल एलिजिबिलिटी को क्वालिफाई करना होगा, आगे बात कर रहे हैं उसके बारे में। आपके पास हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल है तो, फीमेल है तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, चेस्ट मेल है तो छियासी, इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर, फीमेल के लिए किसी प्रकार की चेस्ट नहीं ली जाती है। हंड्रेड मीटर की रेस अगर मेल है तो सोलह सेकेंड में और फीमेल है तो अठारह सेकेंड में क्वालिफाई करना होगा। आठ सौ मीटर की रेस अगर मेल है तो तीन मिनट पैंतालीस सेकेंड में और फीमेल है तो चार मिनट पैंतालीस सेकेंड में क्वालिफाई करना होगा। लॉन्ग जंप अगर मेल है तो थ्री पॉइंट फाइव मीटर अथवा अगर फीमेल है तो थ्री मीटर लॉन्ग जंप क्वालिफाई करना होगा। इसके लिए तीन अटेम्प्ट मिलेंगे। साठ फुट सेवन पॉइंट टू सिक्स के जी का फोर पॉइंट फाइव मीटर तक अगर मेल है तो, और अगर फी, ये फीमेल के लिए लागू नहीं होगा। एप्लीकेशन बिगिन होगा छब्बीस चार दो हज़ार तेईस से, छब्बीस से यानी कि कल से एप्लीकेशन शुरू हो जाएगा, जो चौदह पाँच चौदह मई दो हज़ार चौबीस तक एप्लीकेशन इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे छः बजे पीएम तक। इसके लिए पेमेंट का लास्ट डेट होगा चौदह पाँच, यानी कि जिस जब तक फॉर्म सबमिट का लास्ट होगा उसी समय तक पेमेंट भी कर पाएंगे। पेमेंट के लिए एक्स्ट्रा टाइम आपको नहीं दिया जाएगा। करेक्शन के लिए एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, जो पंद्रह से इक्कीस मई दो हज़ार चौबीस के बीच में आप इसके लिए करेक्शन कर पाएंगे। कोई गलती हो जाएगी तो सुधार कर पाएंगे। एग्जाम डेट इसके लिए पहले से डिसाइड कर दी गई है, क्योंकि यूपी क्योंकि यूपीएससी को ये दिया गया है, यूपीएससी को एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए दिया गया है और यूपीएससी पहले से एग्जाम डेट निर्धारित कर देता है, तो इसके लिए भी एग्जाम डेट निर्धारित कर दिया है, चार आठ दो हज़ार चौबीस को एग्जाम होगा।
इससे पहले एडमिट कार्ड मिल जाएगा आपको। इसके लिए जनरल ओबीसी से फीस दो सौ रुपये की फीस मांगी गई है, बाकी एससी एसटी या किसी प्रकार के फीमेल से कोई फीस नहीं मांगी गई है, जीरो फीस मांगी गई है। तो केवल जनरल ओबीसी के मेल कैंडिडेट से दो सौ रुपये की फीस मांगी गई है, बाकी सबसे जीरो रुपये की फीस। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें, एग्जामिनेशन सेंटर, तो <clears throat> एग्जामिनेशन सेंटर ये ये सब एग्जाम सेंटर है, कहाँ कहाँ एग्जाम होने वाले हैं, तो आप अपने पास के शहर देख सकते हैं कि आपके पास कौन सा शहर पड़ता है, वहाँ एग्जाम सेंटर आपके आसपास के पड़ोस में कौन सा शहर है जहाँ एग्जाम सेंटर पड़ा हुआ है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कौन सा एग्जाम सेंटर होगा, कौन कौन सा एग्जाम सेंटर कहाँ कहाँ बनेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर बात करें तो सिलेक्शन प्रोसीजर तीन स्टेज में होता। फर्स्ट स्टेज में रिटन एग्जाम होगा, फर्स्ट स्टेज में रिटन एग्जाम होगा। सेकेंड स्टेज में पीईटी और पीएसटी होगा, पीईटी पीएसटी और मेडिकल टेस्ट होगा। और थर्ड स्टेज में इंटरव्यू होगा, थर्ड में इंटरव्यू होगा। फर्स्ट स्टेज में जो रिटन एग्जाम होगा उसमें दो पेपर होंगे, पेपर वन होगा और पेपर टू होगा। पेपर वन और पेपर टू होगा फर्स्ट स्टेज में, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन होगा जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस से संबंधित होगा, ढाई सौ मार्क्स के होंगे। पेपर सेकंड जो जनरल स्टडीज, एसे और कंप्रहेंशन से संबंधित होगा, 200 मार्क्स के होंगे, 200 मार्क्स के होंगे। पेपर वन ढाई सौ, पेपर टू दो सौ मार्क्स के होंगे, जिसमें जनरल स्टडीज संबंधित क्वेश्चन होंगे, एसे राइटिंग होगा, एसे और कंप्रहेंशन राइटिंग होगा। स्टेज सेकंड, ये स्टेज फर्स्ट है पेपर। स्टेज सेकंड में पीईटी, पीएमटी, पीईटी, पीएसटी और पीएमटी होगा, यानी कि physical standard test, physical efficiency test और मेडिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। इसके बारे में फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी के संबंध में यहाँ देख सकते हैं कि 100 मीटर की रेस 16 सेकंड में क्वालिफाई करना होगा मेल के लिए, फीमेल के लिए 18 सेकंड में। 800 मीटर की रेस 3 मिनट 45 सेकंड में मेल को क्वालिफाई करना होगा, 4 मिनट 45 सेकंड फीमेल क्वालिफाई करना होगा। लॉन्ग जंप तीन चांस में 3.5 मीटर मेल को और 3 मीटर फीमेल को क्वालिफाई करना होगा। और 60 फुट 7.26 के जी का 4.5 मीटर मेल के लिए, फीमेल में लागू ये नहीं होगा। इसके बारे में हम पीछे अभी बताए हैं जस्ट। तो दूसरा स्टेज होगा, उसके बाद तीसरा स्टेज में इंटरव्यू होगा। तो स्टेज थर्ड यहाँ पर आ जाएगा इंटरव्यू। तीन स्टेज में होगा। फर्स्ट स्टेज में एग्जाम पेपर, सेकेंड स्टेज में पीईटी, पीएम, पीईटी, पीएसटी, पीएमटी और थर्ड स्टेज में इंटरव्यू। एग्जाम पेपर दो होंगे, एक पेपर वन या पेपर टू। एक ही दिन दोनों पेपर हो जाएंगे, सुबह और शाम, एक ही दिन में दोनों पेपर हो जाएंगे। इंटरव्यू के बारे में बात करें तो इंटरव्यू जो है डेढ़ सौ मार्क्स का इंटरव्यू होगा, डेढ़ सौ मार्क्स का इंटरव्यू होगा। हमने अभी बताया कि स्टेज तीन स्टेज हैं। पेपर स्टेज फर्स्ट में दो पेपर होंगे, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन ढाई सौ मार्क्स के होंगे, पेपर टू दो सौ मार्क्स के होंगे। दोनों पेपर एक ही दिन में हो जाएंगे। ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, पीईटी, पीएसटी और मेडिकल टेस्ट ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा।
इसमें कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे, इसको क्वालिफाई करना होगा। और स्टेज थर्ड में जो इंटरव्यू हो वो डेढ़ सौ मार्क्स का होगा, एक सौ पचास मार्क्स का इंटरव्यू होगा। मेरिट कहाँ से बनेगी? स्टेज फर्स्ट से और स्टेज थर्ड से, क्योंकि स्टेज सेकंड तो क्वालिफाई है, तो स्टेज फर्स्ट और स्टेज थर्ड से मेरिट बनेगी आपकी, इन दोनों स्टेज से मेरिट बनेगी। स्टेज फर्स्ट में जो दो पेपर हैं उन दोनों पेपर के सिलेबस क्या होगा, सिलेबस के बारे में अगर हम बात करें तो पेपर वन है होगा जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस से संबंधित पेपर होगा, जिसमें जनरल मेंटल एबिलिटी के संबंध में जनरल मेंटल एबिलिटी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल साइंस से संबंधित पूछे जा, क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि सामान्य विज्ञान से, current event of national and international importance, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के करंट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी, भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था से संबंधित क्वेश्चन भी आएंगे, हिस्ट्री ऑफ इंडिया, भारत के इतिहास से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, Indian and world geography, Bharat और विश्व के भूगोल से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। तो इस प्रकार के पेपर वन में क्वेश्चन आएंगे, भारत और विश्व के भूगोल से, भारत के इतिहास से, इंडियन पॉलिटी, संविधान एवं राज्य व्यवस्था से, करंट अफेयर से, जनरल साइंस से, सामान्य विज्ञान से और <clears throat> नेशनल मेंटल एबिलिटी से संबंधित ये क्वेश्चन आ जाएंगे, इसमें रीजनिंग आ जाता है। उसके बाद ये पेपर फर्स्ट है। उसके बाद जो पेपर सेकंड होगा शाम को, उसका क्या सिलेबस होगा, उसके से paper second general studies, essay and comprehension होगा। इसमें दो पार्ट होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी। दो समय से पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में से 80 मार्क्स हो जाएगा, मिलेगा, और पार्ट बी में आपको 120 मार्क्स मिलेगा। 80 और 120 200 मार्क्स हो गए। तो पार्ट ए में पेपर सेकंड में दो भाग होंगे। भाग एक अर्थात पार्ट ए में एसे से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि modern Indian history specially of the free freedom struggles से संबंधित या ज्योग्राफी संबंधित, polity, economy, knowledge of security and human rights resources and analytical abilities इत्यादि संबंधित होंगे। पार्ट बी जो है इसमें 120 मार्क्स होगा पार्ट बी में, comprehension passage, precis writing, development in counter argument या simple grammar and other respective language testing इत्यादि संबंधित क्वेश्चन होगा। तो ये पेपर सेकंड से होगा। पेपर फर्स्ट का सिलेबस ये होगा जो 250 मार्क्स का होगा, कुल 250 मार्क्स होगा पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट का सिलेबस ये होगा जो कुल 250 मार्क्स का होगा। पेपर सेकंड का सिलेबस पेपर सेकंड ये है जो कुल 200 मार्क्स का होगा। पेपर सेकंड में दो भाग होंगे, भाग ए 80 मार्क्स का और भाग बी 120 मार्क्स का, 200 मार्क हो गए। तो इस प्रकार से पेपर वन और पेपर टू दोनों एक ही दिन में हो जाएंगे, कंडक्ट हो जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो कर लीजिएगा। dron gs research center के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।